आज रात को बार्सलोना का फीफा करियर का मेंगा स्ट्रीम चलने वाला है पूरा खतम कर दूँगा यूसेल जी आना है आज बार्सलोना को रात को आज आना कितने बजे अभी नहीं बता इंस्ट्राग्राम पर फॉलो कर लो वहां बता दूँगा 6 गंटे की स्ट्रीम होगे जो 6 गंटे करूँगा लेकिन आज बार्सलोना करियर मोट खतम करके ही हुटूँगा ठीक है एक है काली का गेम था यूसेयल का लिपरफू विलारयाल जो आपे लिपरफू टूनिल की विक्टरी निकाल के लिया इन फील्ड में कुछ गेम जो था ना बहुत मैं ये कहूँ आज की वीडियो के स्टाट करने से पहले भाई साब वन फुटबॉल के बारे बात कर लेते हैं देखें वन फुटबॉल है हमारे चैनल के स्पांसर और वन फुटबॉल जो है वो दुनिया का बेस्ट फुटबॉल एप फूर लिंक है डिस्क्रिप्शन में आप यूटब में आ रहूं और तुमको मेरे अलावा किसी और को यूटब में देखने का मन ना करें तुमन फुटबॉल is your place you can go there and you know what चेक फुटबॉल के स्चाफ एनिवेस कल का गेम या लिवरपूल वर्सेज विला-र्याल होता है 2-0 और अब इस विन के बाद मुझ को इन परिस भाई सहाब लिवरपूल में को फाइनल में नजर आ रही है अभी थोड़ से हैसे क्योंकि सेंट्यको बर्नेबू में इस ओल्डू फाइट फॉर मैंसिटी का भी हो सकता है किसका होगा मैंसिटी होगी कि या रियाल मट्रेट होगी मेरे को बताओ कमेंट सेक्शन इसमें लिवरपूल का थोड़ा सा दब दबा नजर आया है कल के गेम में भी नजर आया है और आगे भी लग रहा है कि वहाँ विला रेयाल के स्टेडियम में जाकर के यहलो सब्मरीन को डूबा देगी अच्छे से लिवरपूल एनिवेस लाइन अप से स्टार्ट करते हैं लांut ट्रेट गेम निवरपूल और रेयलिवरपूल रेयरल्त बाकि अधेयल्ट बाकि ट्रेट यह सब करते हैं Cooking बैट स्टार्ट के अगार मिलीड्ड ट-र्वेस अनुना में पहत ही प्यारे पासिंग वाली बाइन वाली बडान चान अपन थोड़ा से इंगरा सा बिडात मचलक माइन पता है था यहाए कर नहीं इन पता हां अन tussen यह ने तक हमुल है वैस यह नहीं को औरुमीन पताल कर यहिवर जैस। midfields को defense और attack को जोड़ा है playmaker बनके जो ये खेलता है जो इसके passes है भाई जहाँ मतलब यार मतलब Belgian chocolate waffles की आदिला देते हो जो ऐसे मुझ में रखते पिघल जाते हैं समझ रहे हो ऐसे passes डालता है भैस याको अलका एंटरा anyways बात कर लेते हैं match की तो obviously line-up जो है Liverpool की कुछ ऐसी नजर आए थी हमको Diaz स्टार्ट कर रहे थे Mane स्टार्ट कर रहे थे false nine जो मैं आपको भी दिखाने माला हूं तो देर में Mohamed Salah स्टार्ट कर रहे थे and midfield was obviously बहुत फिनॉमेनल थे आगो स्टार्ट कर रहे थे बीच में Fabinho defensive midfielder बन की खेल रहे थे and defense भाई साहब आप जानते है Conate start कर रहे थे and वहां पर थोड़ा सा था कि क्या लेकिन Conate बहुत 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 कोशन उठा सकते हो and you know what उसके लिए मैं Liverpool की भी आज़े में बात कर सकता हूँ अभी बात करेंगे हम लोग tactical breakdown करेंगे मेरे दोस्तों but कोई attacking playing हमको देखने को मिला anyways अगर मैं तुमको momentum graph दिखा हूँ अभी दोनों team का भाई इसमें विजार जार का momentum है कहा तुम यह बोलोगे it was all Liverpool लिवरपूल ने भाई साब डॉमिनेट किया कल एंफिल्ड में anyways let's start with our tactical preview सबसे पहली बात one thing which I noticed बहुत ही शुरुवात में कि obviously line-up देख करके कि Sadio Mane जो है वो भाई साब false nine खेलेंगे और क्या ही false nine ये बंदा खेल रहा थै और यहां पर देखो बीच में गया है ठीक है बॉल प्रिक करता है मुरता है और अब इसके पास दोनों इसके speed वाले wingers available है बॉल को spread करने के लिए इस बार ये महमद साला को juice करते है और एक false nine जो थोड़ा सा you know what थोड़ा सा धीला false nine रहता है उसको time लगता है box माने में यह चार्च कर रहे है box में और मुहमद साला जो पास साइडियो माने इसको दिया था वह भाई साहब गोल मारने की पूरी तरीकी से कुशिश कर दी सोड़िया साइडियो माने और यहां पर miss हो गया था हेडर अगर गोल हो जाता है तो बहुत चुरुबात मुवमेंट में जो ही हो जाता है तो यह false nine वाला काम जो मेरे को back in days बार्सलोना में देखने को मिलते थी वह लिवरपूल यहां मेरे को करके दिखा रही थी भाई साहब मजा आगे था देखकर के moreover गांगन प्रेस was on at 0 at पार लेवल कल जो गांगन प्रेस कर रहे थी लिवरपूल उनी के हाफ में चड़के उनसे बॉल शीनना वॉस जस्ट ब्रिलियंट पीछे से आज रहे हैं दूनों अटैकर चड़ रहे हैं बीच में मिटफिल्ट मेर ने भाई साब को इस पेस नहीं खुनले का मौका दिया ह सब्सक्राइब करें लिवरपूल जिसके चलते काफी साथ जो है वो प्रॉब्लम में बढ़ रहे थे विलारयाल बैक थ्री तो नहीं था बैक टूई था को नायटे और वेंडाइक जो है वो टू बंगी खेल रहे थे इट वस ओवियस की एक बंदा आएगा सपोर्ट देने के लिए एंड बार-बार रोबर्सन आ रहे थे जब ट्रेंट आ रहा था सपोर्ट ने के तो रोबर्सन आगे चले जा रहा था तो यह जो एक तरीका होता है फुटबाल खिलने का वो भी हमको देखने को मिला जैसे आप यहां पर देख लो यहां पर फबीनों पीछे आ गय अपने स्टेडियम में पहलेंगे बट यहां ओडियंस आप देख रहे हो इसे चिपके रहते हैं फुटबाल पिच से यार इतना गजब का इट्मॉस्फियर होता है इस सो इस सो इस सो यहां हाड तू नॉट कंसेड इन एंफिल्ड जब ऐसा एट्मॉस्फियर हो यह ऐसे पासिस डाल दोगे तो कैसे जिंदा रहेंगे हम यह क्या पास था भाई अपसर्ड पास थियागो को और जाता है डाइरेक्ट हैंडर्सन के पैर में एंडर्सन को सिश्करते हैं बट ऑवेसली वो जो है वो हमको गोल में नहीं देखने को मिलता कानवा ठोटे बट यह फिनोमेनल करके गेम में तो यह डाइगणनल बॉल था एक हंडर्सन को बहुत ही पैरा हमको देखने को मिला था एक जो है यहां पर अटेम्ट तरफ से देखने को मिला तो नोट ऑवेसली शॉट ऑन टारगेट लिवर्पुल का त्यागो के तरफ से एक हमको देखने को म फोइथ और दियास को जो बिर्लियंट डूवल चल रहा था यूनो वहां पे लेफ्ट हैंड साइड के कॉर्णर में वह मेरे को बहुत मजाया था देखने में फोइथ पकड़ के रखा था भाई साब लुईश दियास को एं फोइथ मेरे को याद है पिछले गेम में विला- से लड़ रहा था हमने कई बार देखा फबीनियों बहुत ही रियरली बॉल डिस्पोस्यस कर रहे थे जो बहुत ही रियर है उनके तरफ से होना मोर ओवर हमको डियास फ्रुस्टेटेड नजर आ रहा था और यहां पे थोड़ी सी लिवरपूल ना हड़ बढ़ाई सी लग लेकिन अगर गही लिवरपूल ना थोड़ी सी काम हो करके खेलती तो शायद हमको पहला गोल थोड़ा सा अरली देखने को मिल जाता और भाई साहब सीधा बात यह था कि ना विलारेयाल को बहुत बहतरीन तरीके से लिवरपूल बैठा के रखी थी I fairly remember एक इंटर्विव ज किसी एक प्लेयर को क्या यह आपको गेम प्लैन था मैंन मार्क करना तो वहां पर जगर कलॉप नहीं बात बूली थी कि मैंन मार्क कर रहा होगा तो मैं उसको जाकर करना हमारे नहीं है हम रदर इस पेस को जो है वो फिल करेंगे ताकि बॉल जो है वो पास नहों पाए हम इस I want to be in camp now, obviously I want to be in camp now, you know what, experience करना है मेरे को, वो camp now का atmosphere, but अगर camp now के लावा कोई एक ऐसा stadium जहाँ पर मेरे को बहुत ही जदा मन है, ऐसा football fan जाकर football देखने का, वो है Enfield, यह देख रहे हो, audience ball boy बन जाते है, वाई, Enfield मेरे को यह experience करना है, it was just amazing seeing the atmosphere of Enfield, anyways, so yeah, पहला गोल आता है, second half में भाई सहाब, जो offside हो जाता है, Fabinho का goal था, गोल था, corner के तरफ से, और समझ मांगे था कि अब तो गोल पढ़ने वाला, क्योंकि Liverpool को जंगनक्लॉप ने भाई साब दवाई खिला के भेज दिया है, पहला goal आया था, Henderson का बहुत ही प्यारा यहां पर शॉट लिया था, deflect हुआ था, पैर से जिसके चलते थोड़ा सा अमेजिंग, minutes after 46 में वो हुआ था, 53 में यह हुआ था, तुम अपने हिसाब से match के हिसाब लगा, मेरा match कमजोर है, minutes after भाई साहब जो है, वो goal हमको देखने को मिला, मुहमद साला की तरफ से, I am saying यह मुहमद साला का goal है, सबसे पहले इसने दो defenders के तरफ से, भाई साब क्या ही भाई साहब, बहुत ही प्यारा अपने आपको position रखे थे, वाल के पीछे, और फिर तो यह easy finisher चाडियो माने जैसे player के लिए goal होता है, 2-0 Liverpool जो है, वो lead करती है, but this nutmac was, भाई यह nutmac कैसे कोई कर सकता है, एक दम, you know what, 3-3 player खेल के रखी थी, लेकिन इस चल, moreover, आप 2 goal down हो, आप Enfield में हो, Willa Real, you need to step up the game, आपको attack मारना पड़ेगा, यह आप नहीं कर सकते हो, 2 goal down होने के बाद, you know what, अगर Unai Emery यह सोच रहे की, वो Willa Real में जाकर 2 goal मार देगा, it will be hard for them, you know, इस Liverpool की side को देख करके, जो spaces नहीं leave कर रही, आपको counter नहीं मनाने दे रही है, बहुत ही अगर Willa Real को goal मारना है न, तो उनको बहुत ही सदा precise होना पड़ेगा with their passing, जो कल के game में मिर को उतना देखने को नहीं मिला, क्योंकि Liverpool की pressing, और Liverpool जी से सबसे space नहीं छोट रही थी, Willa Real को कोई chance नहीं है second half में, anyways, so yeah, आप देख सकते हैं, बैठे हुए हैं, यह है 57th minute का, यह है this defensive and field में जा करके, आप यह काम नहीं कर सकते हो, जब आप 2 goal down हो, और सोच रहे हो कि मेरे को ugly lag में game करना है, anyway, so yeah, this is the screenshot I was talking about, but हाँ, वो चीज़ आपको नहीं देखने को मिली, so बहुत ही अच्छा मेरे को game देखने को मिला, कुछ इस चार प्लियर्स इनका मैं नाम लूँ, वो है, obviously, Arnold भाई साब क्या ही right back, attack करता है, defend करता है, उसको लोग पहले शुरू बात में बोलते थे कि वो defending उत्ती अच्छी नहीं करता है, बट कल के game में मेरे को defending करता हूँ नजर आया, बाकि, हाँ, substitutions Liverpool ने 71 मिनिट में कर लिये थे, जिसमें, I fairly remember, साडियो माने चले गए हैं, Henderson चले गए थे, बीच में फिर ट्रेंट भी चला गया थे, कुछ कुछ जो है, वो substitutions, वे थे Liverpool के तरफ से, जो obviously, उनके अगले game, Newcastle का, बहुत ही important game, Liverpool के लिए, उसके लिए, अपने main players को जो है, वो rest दे रहा है, जगन club, बाकि, इट वस beautiful, कल के game में कुछ highlights जो बैने 1, Fabinho की defending was up top notch, बट passing कल, Fabinho बहुत ही गंदे कर रहा था, कुछ disposes उसने कर रहे हैं, जिसके चलते, Villarreal के एकके दुख के counter attack बने है, Siago is a baller, शुरूआत में Liverpool fans ने उसको बहुत ही mock किया था, बट now he is showing his qualities, जो मैं जानता था, कि Liverpool में वहाँ को हमको दिखाएगा, and obviously, Saleh और Mane की combination भाई साब, बहुत ही प्यारी जूगल बंदी हमको देखने को मिली, throughout the game, कई सारे passes से दोने exchange करके finish करने तक पहुचाया, और कुछ-कुछ finish भी कर दिया, and भाई साब, Mane number 9 was working brilliantly, number 9 वाला position, जो, number 10 वाला position, sorry, number 9, false 9 वाला position, जो है, वो Mane का बहुत ही प्यारा जो है, वो बहुत जल्द finish करे कडिया, दियाश विल, you know what, surely, rank some goals इस लिवरपूल के साइड के लिए, and वो चिसकाल हमको गेम में देखने को मिला, पहला सीधन है, जो कर रहा है, बहुत ही प्यारा कर रहा है, बाकि या, trend was amazing, but, विलारेयाल बहुत ही easy खेलिए, look at this, यार, ये क्या है, what जो मेरे को नहीं लगता कि लिवरपूल उनको देगी, बहुत ही बढ़िया गेम कल देखने को मिला, neutral के हाफ में, not बढ़िया, then Man City vs Real Madrid, वो तो popcorn खाले वाला गेम था, but, this was pure football etiquette, जो हमको देखने को मिला था, brilliant footballing brains हमको देखने को मिले थे, कैसे एक defensive low block को तोड़ा अगर तुम इस Liverpool के side को देखोगे, तुम बोलो कि कि Salah Qp dependent नहीं है, Salah Qp dependent तुम अगर बोलो कि माने Qp dependent नहीं है, Mane Qp dependent अगर तुम बोलो कि यह Thriago Qp dependent नहीं है, India Qp dependent यह टीम, पूरी टीम खेलती है, और यह पूरी टीम की performance को देखने के बाद मेरे को यह लगता है कि Liverpool surely has a short quadruple के लिए, anything good happen, anyways, till the next video, मैं शेच कि नहीं है, आज रात को बार्सलोना का FIFA करियर का mega stream चलने वाला है, पूरे खतम कर दूँगा UCL जी आना है, आज बार्सलोना को रात को आज आना, कितने बजे अभी नहीं बता, Instagram पे follow कर लो, वहाँ बता दूँगा, 6 गंटे की stream होगी तो 6 गंटे करूँगा लेकिन आज बार्सलोना करियर मोट खतम करके ही हुटूँगा, ठीक है, आज रात, बाई